वीडियो का जो टाइटल है उससे विचार मत करिएगा, उससे जजमेंट मत कीजिएगा। फुल वीडियो को, वीडियो को आगे तक देखते रहिए, एंड तक देखिए, उसके बाद आपका जो कमेंट्स वो जरूर कीजिएगा। लाइक या डिसलाइक से क्या होता है दोस्तों, वीडियो पूरा देखिए, उसके बाद आपको अगर लगता है लाइक तो लाइक कीजिए, डिसलाइक तो डिसलाइक कीजिए। Micromax ने सही में भूल किया है, यहां पे गलती क्या है Micromax ने, और ये one of the biggest mistake मेरे हिसाब से लगता है। क्यों ऐसा क्यों, ये फुल वीडियो में मैं आपके साथ हूं। बाय the way मेरा नाम है सुमन। चलून शुरू करा जाए दोस्तों। अगर आपका सपोर्ट मिलेगा तो आगे जाके और भी बेहतर होगा, ये प्रॉमिस करता हूं आपसे। और इसीलिए बंगाल से बिलोंग करता हूं, हिंदी में उतना ज्ञान नहीं है, पर सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को पुश करके ऑल कीजिए। चलिए, Micromax, अभी ये नाम था पहले, अभी ये नाम हर एक के जुमा पे है, क्योंकि वो काम ही अच्छा किया है, क्योंकि उसका जो काम है वो काफी अच्छा है, उसका प्रोडक्ट्स काफी अच्छा है। दो smartphone in note 1, In 1B काफी बढ़िया है और प्राइस भी काफी अच्छा रखा है Micromax वालों ने। कहीं ना कहीं ये जो Micromax, ये realme, Xiaomi इस तरह के ब्रांड को जरूर कंपीट कर सकता है और कंपीट करेगा। और Micromax को एक ही बात कहना चाहता हूं, आगे जाके और भी बेहतर कीजिए। जो गलती आप आज कर रहे हो वो हर एक ब्रांड कहीं ना कहीं किया था, आप वो गलती सुधारो और यूजर्स के लिए सोचो। चलिए, तो Micromax का सबसे ज्यादा सबसे बड़ा गलती क्या है? Micromax ने फोन लॉन्च कर दिया और उस फोन का जो फर्स्ट सेल है वो twenty fourth of November, twenty six of November को रखा। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर को जो फर्स्ट सेल है वो In Note 1 का, और ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर वो है In 1B का। अब इसी दौरान ये जो महीना है ये दिवाली का सेल आया है, इसमें बिग बिलियन डेज सेल आया है और ये फेस्टिव सीजन है। और कहीं ना कहीं फेस्टिव सीजन पे ही बहुत सारे लोग ऐसे होता है जो एक नया स्मार्टफोन लेता है, अपग्रेड करता है। अभी देखिए, एक बंदा एक स्मार्टफोन लेके एक से डेढ़ साल तक चलाता है और मैक्स टू मैक्स एक साल ही। अभी बिग बिलियन डेज सेल ऐसा होता है जहां पे आपको तगड़ा ऑफर मिलता है और इसी ऑफर में बहुत सारे लोग जो पुराने फोन है उसको एक्सचेंज करके एक नया फोन लेता है। पर Micromax ने क्या किया, बिग बिलियन डेज सेल पे भी इस फोन को नहीं रखा। Micromax ने क्या किया, Micromax ने जो दिवाली सेल इसमें भी नहीं रखा। तो भाई आपने तो दो दो बड़ा सेल वो तो मिस कर दिए हो, क्योंकि अगर आप कुछ ऑफर्स देके उस स्मार्टफोन को सेल में ले आते थे तो आपका प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे से बिकता था। अभी मान लो सौ हंड्रेड परसेंट, उसमें तकरीबन सिक्सटी परसेंट जो बायर्स हैं वो तो और कुछ अलग प्रोडक्ट्स ले चुके हैं, तो फोर्टी परसेंट। और बहुत सारे लोगों का जो क्रेज था, देखिए एक स्मार्टफोन जब लॉन्च हुआ आपके अंदर उस समय जो क्रेज रहता है, कुछ दिन बाद उसके लिए क्रेज उतना ज्यादा नहीं रहता है। तो micromax को रखना चाहिए था तब, जब आपने एक जो बवाल यहां पे क्रिएट किया, जब फोन लॉन्च किया, काफी सारे लोगों का एक ही चीज मानना था कि भाई हमें वो फोन ही लेना है, और आप चार से पांच दिन के अंदर अगर वो सेल रखते तो भाई आपका जो प्रोडक्ट वो काफी अच्छे से बिकता था। जो इसका प्री बुक था, मैंने भी प्री बुक कर दिया है, और मानो या ना मानो वो जो फोन वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर को शिप होगा। अब बोलिए इससे क्या क्लियर होता है, micromax के पास प्रोडक्ट्स ही नहीं है, उसने लॉन्च तो कर दिया और यूट्यूबर्स को भी एक भी प्रोडक्ट उन्होंने नहीं भेजा। अब फंडा कुछ ऐसा है, अगर आपको खराब लग रहा है तो लगने दीजिए साहब, क्योंकि जो सच है वो सच है। अब micromax, micromax के साथ पास प्रोडक्ट्स ही नहीं है, और प्रोडक्ट्स जो यहां पे मैन्युफैक्चर्ड होगा, प्रोडक्शन होगा, उसके बाद ये शिप किया जाएगा। इसीलिए ना यूट्यूबर्स को मिला है, और हमने तो भाई प्री बुक कर दिया है, आज तक इसका शिप नहीं हुआ है, और दिखा रहा है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर, जिस दिन इसका फर्स्ट सेल है। तो क्या हुआ, इससे फायदा किसको हुआ, किसको नहीं? ना हमें हुआ, ना आपको होगा, ना यूजर्स को होगा, ना micromax वालों को होगा। Micromax का जो प्रोडक्ट्स था वो जितने प्रोडक्ट्स प्री बुक में लाए थे वो सभी प्रोडक्ट्स बिक गया। काफी अच्छा बात है, क्योंकि आप देखो ना, मैं भी आपको सपोर्ट करता हूं as an Indian, as a Indian brand, और मेरे तरह बहुत सारे लोग आपको सपोर्ट करता है कि भाई हाँ, आपने ठीक ठाक प्रोडक्ट्स इस बार लॉन्च किया, वो फालतू का हाइप आपने क्रिएट नहीं किया, प्रोसेसर, कैमरा, डिस्प्ले और सबसे अच्छा स्टॉक एंड्रॉइड आपने दिया, काफी अच्छा। और इन वन बी में आपने फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया और यूएसबी टाइप सी भी दिया। ये छोटे छोटे बात होता है, पर आपने दिया, पर सेल आपको आगे रखना चाहिए था। आप इतने देर तक हम सभी जो यूजर्स उसको वेटिंग लिस्ट में रखे हो, ये ठीक नहीं है। आगे जाके जरूर आप जब दूसरे स्मार्टफोन लॉन्च करोगे उसके बाद चार से पांच दिन के अंदर जरूर उसका सेल रखिएगा। और यही आपसे गुजारिश करता हूं, एक छोटा सा चैनल हूं, जरूर ऑफर्स कुछ दीजिएगा सेल में, तभी तो अच्छा होगा, तभी तो बढ़ेगा इंडिया, तभी तो यूजर्स आपको और भी ज्यादा पसंद करेगा। और अगर आप रियलमी शाओमी के साथ कंपीट करना चाहते हो तो स्टॉक ज्यादा ले आइएगा, प्रोडक्शन पहले फुल किए कीजिए, उसके बाद लॉन्च कीजिए। और हां, फ्लैश सेल मत कीजिएगा साहब, क्योंकि फ्लैश सेल से डर लगता है, थप्पड़ से डर नहीं लगता है। आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं Micromax जरूर आगे जाके जो गलती उन्होंने किया वो नहीं करेगा। आप बोलिए, वीडियो को आप लाइक करोगे या डिसलाइक करोगे? और एक बात दोस्तों, दिल से वीडियो बनाता हूं, तकरीबन 3 साल से हूं यूट्यूब में और ये चैनल रन हो रहा है। अब देखिए जो मेरा ग्रोथ वो गजब का है और मेरा व्यूज गजब का है। सपोर्ट मिलना चाहिए ना यार। टाइम देता हूं, वीडियोस बनाता हूं, और अगर आप नहीं देखोगे तो अच्छा नहीं लगता है। जरूर वीडियोस देखिए मेरा, अच्छा नहीं लगता है तो मुझे बोलिए किस तरह का वीडियो मैं बनाऊं। उसके बाद अगर गलती होता है तो चलिए छोड़ दीजिए। चलिए और एक नया वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगा। धन्यवाद।